सौमवार की दोपर एक बजे के करीब इंदोर खरगोन मुख्य मार्ग इस्थित कसरावत के ग्राम बाल समूत के बस स्टेंड के नस्दीक दो बाईकों की आमने सामने जोरदार भीड़नतों हो गई जिसमें एक की मौके पर ही दर्दनाक मौथ हो गई वहीं दो अन्य घायल हो गए जिन हैं हंड्रेट डायल की मदद से कसरावत अस्पताल पहुचाया गया जहां से प्रात्मिक उपचार के बाद जिला अस्पताल रेफर किया गया बड़वानी जिले के ग्राम रंगाओं डेम निवासी लल्लू उर्फ सुनिल पिता पंडू मानकर की मौके पर ही मौथ हो गई वहीं बाइक पर पीछे बेठा मरतक का भतीजा बादल पिता सोधान उम्र साथ वर्ष घायल हो गया साथ ही अन्य बाइक चलक रमेश पिता सितारामनात उम्र 55 वर्ष निवासी डेल मी जीला धार भी गहल हो गया जिन है हंडर डायल की मदद से कसरावद अस्पताल पहुँचाया गया सुचना पर वहां पहुचे सुचना पर पहुचे पहुचने के बाद जो है ना वहां बरिष्ट अधिकारी तो शेचल अधिकारी सभी अधिकारी आए समने लास का रिचर्ड दिया इसको सिर में मुह पर चोटे हैं मर्क काइन करके प्यम है जिला स्पताल बेजा देया है चोटे सिर में है अब प्यम रिपोर्ट के बाद उसमी बैदानी जी बहने बहने पी लेगा है इसा बता रहा है ऐसी कोई जानकारी नहीं है इसके हाथ में मंगल सूत्र है वो कड़े हैं मंगल सूत्र रूप पहने हैं पाईर में चान्दी के जैसे धातु के पाईजे पहने है आज सुबा साड़े दस बजे फोन से सूचना प्राप्त हुई कि फकीर फालया मेहर गट्टी रूप में एक महिला की अज्यात लास खेत में पड़ी है सूचना पर मौके पर पहुँचे मौके पर बरिष्ट अदिकारी यों को भी जानकारी दी बरिष्ट अदिकारी महोदे भी मौके पर आये निरिछण किये एक मृतिका चमाईडी बाई पती सखाराम बारेला निवासी रू अबर के खेत में पड़ी थी उसका प्रारंभिक जाच कारवाई करके पीम हे जिला श्पताल भेजा है अभी पीम के बाद उसकी बस तुष्थिति क्लियर होगी उसके सिर में सिर में और चेहरे मुह पर चोटे थी प्रारंभिक जाच में क्या लग रहा सब्सक्राइब अभ परिजयन असंका यह डाक्टर प्यम के बाद बताएंगी है ठीट धन्वाद है है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले